पहाडों पर मौनसून मुसीबत बनकर टूट रहा है बारिश का मौसम बेहिसाब मौश्किल बरसा रहा है हिमाचल से लेकर उत्तराखंट तक पहाड दरक रहे हैं चटाने खिसक रही है उपरी इलाकों पर बादल फटने से आया सैलाब दिचले हिस्सों तक तबाही मचा रही है ताजा तस्वीरे कुलू के गड़ासा वैली की हैं जहाँ बादल फटने के बाद पहाड़ी नदी में जबरदस तुपाना गया पहाडों से उत्री जलधारा तेज रफतार में निचले इलाकों तक पहुची तो उसकी चपेट में जो भी आया सब कुछ तबाह हो गया नदी ने अपना दाइरा तोड़ते हुए आसपास के बड़े हिस्से को अपनी चपेट में ले लिया चंगल के पेड उखड़कर सैलाब में समा गए लेहरों के वेक ने नदी किनारे बने मकानों को भी नहीं बक्षा बताया ये जा रहा है कि इस हादसे में खरीब आधा दरजन चोटे बड़े घर तबाह हो गए जबकि नदी के बगल से गुजरते हाईवे को भी भारी नुकसान पहुचा है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि हाईवे का बड़ा हिस्सा सैलाब की भेंट चर चुका है जिससे सडक संपर्क पूर गया है दोनों दरफ के लोग बीच रास्ते में ही फसके हैं ऐसा लग रहा है मानो हिमाचल पर मुसीबत का सिलसला खत्म होने का नाम नहीं ले रहा हाल ही मैं आई बार की वज़ज़ से पिसले 16 दिनों से कुलू मनाली नैशनल हाईवे पहले ही बादित है कई जग़ तो ऐसे हैं कि कुलू मनाली हाईवे का नाम और निशान तक मिट चुका है जिसकी वज़ज़ से स्थानिये लोगों के साथ ही बाहर सैसलानी और यात्रियों को भी काफी दिकते हो रही है हाला कि नैशनल हाईवे अथारिटी की टीम हाईवे के हाला सुधारने में दिन रात एक किये हुए है और रास्ते को चालू करने की लगातार कोशिशें जारी है हमाचल के साथ साथ उत्तरा खंड में भी पहाडों से पत्थर मुसीबत बनकर बरस रहे है हाल के दिनों में देवों की नगरी आस्मानी चोट से कराह रही है जगा जगा चटान किसक रहे है जिससे हाईवे पर रास्तों को भारी नुकसान पहुँचा है बद्रिनाथ नैशनल हाईवे पर नंद प्रियाग के पास भी बुरे हालाथ है पहार से लगातार पत्थर किर रहे हैं जो रास्ते से गुजरने वाली गाड़ियों को अपना निशाना बना रहे हैं हलाकि खत्रे को देखते हुए अस्थानी प्रशासन ने फिलहाल रास्ते बंद कर दिये हैं और रोड से मलबा हटाने का काम किया जा रहा है एक तरफ पहाड़ों पर चटान किसक रहे हैं तो दूसरी तरफ मैदानी इलाकों में नदियां रौद रूप में नजर आ रही हैं उत्तराखंट से उत्री गंगा उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में उफान पर है बीती रात हरदवार में गंगा का जलस्तर काफी बढ़ा हुआ नजर आया तो वहीं कानपुर में भी गंगा के पानी में उफान दिखा गंगा के ओवरफलो होने का असर नदी किनारे रहने वाले लोगों पर पड़ा गोला घाट के पास रहाइशी आलाकों में पानी भर गया तो कई घर पूरी तरह ढूब गए गंगा के साथ-साथ यमुना नदी में भी उफान जारी है दिली के बाद नौइडा और घाजियाबाद के तर्टिये आलाकों पर भी संकट मनराने लगा है नौइडा और घाजियाबाद से बहने वाली हिंडन नदी खत्रे के निशान पर पहुँच चुकी है जिससे हिंडन किनारे रहने वाले सैकडों लोगों पर संकट गहराने लगा है हलाकि नौइडा और घाजयबाद प्रिशासन ने एहत्यातन हिंडन नदी से सटे निचले इलाकों को खाली करा दिया है और वहार रहने वाले लोगों को सुरक्षि ठिकानों पर शिफ्ट कर दिया है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया